हे चैम्प्स, मेरा नाम है Lakshay Verma और आज हम एक स्टोरी पढ़ेंगे जिसका नाम है sultana's Dream. इस स्टोरी को बेगम रुकैया जी ने लिखा है। रुकैया जी पैदा हुई 1880 को। रुकैया जी ने अपने भाई और हस्बैंड से मोटिवेट होकर पहला गर्ल्स स्कूल खोला 1909 में। वो एक प्रोलिफिक राइटर थी जिन्होंने अलग-अलग तरह के जॉनरास पर लिखा। रुकैया जी ने फोकस किया औरतों की एजुकेशन पर। Sultana's Dream story focus करती है वुमेन की स्ट्रेंथ और नीड्स पर। रुकैया जी हाईलाइट करती है उन सभी पॉसिबिलिटीज़ पर जब एक औरत को एजुकेशन का एक्सेस मिल जाए तो क्या होगा। तो चलिए बिना आपका टाइम वेस्ट करे स्टोरी को इजी लैंग्वेज में समझते हैं। स्टोरी की शुरुआत होती है Sultana नाम की एक लेडी से जो कि चेयर पर स्विंग कर रही है। इवनिंग का टाइम था। अचानक एक औरत Sultana के आगे आकर खड़ी हो गई। Sultana को लगा कि वो उसकी दोस्त सिस्टर सैरा है। सिस्टर सैरा Sultana को अपने साथ वॉक पर ले जाती है। रात हो रखी थी और आदमी सो रहे थे। Sultana ने जैसे ही बाहर कदम रखा तो सुबह हो गई। Sultana शौक थी देखकर कि हर गली सिर्फ औरतें ही हैं, एक भी आदमी वहां नहीं था। सिस्टर सैरा ने Sultana को बोला कि तुम आदमियों की तरह कमज़ोर मत बनो और आदमियों की तरह शर्माओ मत। Sultana को यह जोक लगा क्योंकि आदमी क्या शाय और वीक हो सकते हैं। Sultana को रियलाइज़ हुआ कि सिस्टर सैरा उसकी कोई दोस्त नहीं बल्कि एक स्ट्रेंजर है। Sultana कभी बाहर बिना पर्दे के यानी कि घूंघट के नहीं घूमी, लेकिन सिस्टर सैरा Sultana को कहती है कि ये लेडी लैंड है, यहाँ पर औरतें जैसे चाहें वैसे रह सकती हैं। Sultana पूछती है कि सारे आदमी कहाँ हैं। इस पर सिस्टर सैरा बताती है कि सारे आदमियों को घर में बंद कर दिया है। Sultana का मानना है कि आदमी ज़्यादा पावरफुल होते हैं औरतों से। वो कहती है कि अगर सारा काम हम औरतें कर लेंगी तो आदमी क्या करेंगे। सिस्टर सैरा कहती है कि आदमियों को कुछ करना ही नहीं चाहिए। सारा अपना काम दो घंटे में पूरा कर लेती है और आदमी उसी काम को सात घंटे में पूरा करते हैं, क्योंकि आदमी स्मोकिंग को ज़्यादा टाइम देते हैं और काम को कम।
सारा Sultana को तीस साल पुरानी कहानी सुनाती है, lady land की रानी की कहानी। वो रानी तब बन गई थी जब वो सिर्फ तेरह साल की थी। रानी साहिबा ने यह कहा कि हर औरत को एजुकेटेड होना चाहिए, तो उन्होंने गर्ल्स स्कूल बनाया और एक कानून भी लगाया कि कोई भी औरत 21 साल के होने से पहले शादी नहीं कर सकती। औरतों की एक यूनिवर्सिटी ने एक बैलून बनाया और उसको पाइप से जोड़ दिया। वो बैलून हवा के इस्तेमाल से पानी बनाता था। जब आदमियों को पता चला कि औरतों की यूनिवर्सिटी ने सोलर पैनल बनाए हैं जो कि सूरज की हीट से इलेक्ट्रिसिटी देगा, तो इस पर आदमी हंसने लगे। Sultana ने सारा से पूछा कि फिर आदमियों को जनान खाना में बंद कैसे किया? इस पर सारा बोली कि आदमियों को जनान खाना में बंद वेपन से नहीं बल्कि दिमाग से किया। सारा बताती है कि 10 साल पहले पड़ोसी राजा ने हमारी कंट्री के साथ जंग छेड़ दी। हमारे ज़्यादातर वॉरियर्स मर चुके थे, एनिमी और पास आ रहे थे, तभी हमारी रानी ने इस जंग को दिमाग से जीतने की ठान ली। रानी साहिबा ने हुक्म दिया कि सारे आदमी जनान खाना में छिप जाएं। फिर स्कूल की प्रिंसिपल और 2000 स्टूडेंट्स जंग के मैदान पर मार्च करने गए। उनके पास सोलर पैनल थे। सोलर पैनल की हीट को एनिमी की तरफ छोड़ दिया। एनिमी इतनी ज़्यादा हीट झेल नहीं पाए और वहाँ से वो भाग गए। सारा बताती है कि आदमियों ने रानी साहिबा से रिक्वेस्ट की कि वो सब वापस काम पर जा सकें, तो रानी साहिबा ने उनसे कहा कि जब आदमियों की ज़रूरत पड़ेगी तभी उनको काम पर भेजा जाएगा। Sultana बहुत खुश थी और सोच रही थी कि Sultana के दोस्त कितने खुश होंगे ये जानकर कि lady land में औरतें राज करती हैं और आदमियों को मर्दान खाना में रखा जाता है ताकि आदमी घर का काम कर सके और बच्चों को संभाल सके। एंड में सारा Sultana को उड़ने वाली कार में घुमा रही होती है, तभी Sultana कार से स्लिप होकर गिर जाती है और वो नींद से जाग जाती है। Sultana देखती है कि वो अभी भी उसी चेयर पर स्विंग कर रही है और Sultana ने जो भी lady land के बारे में जाना या देखा वो सब एक सपना था।